नमस्कार दोस्तों, एक नया वीडियो में फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप स्मार्टफोन यूज़र हैं, होंगे ही, क्योंकि आज सबके हाथों में स्मार्टफोन है और स्मार्टफोन में कैमरा बहुत एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है और कैमरा यूज़ करने वाले हर लोग कभी ना कभी कैमरा को छोड़ते हुए भी एक फ़ोटो खींचते हैं, उसे बोला जाता है Screenshot. जो Screenshot लेते हुए हम लोग व्हाट्सएप पे किसी के साथ कोई भी डेटा शेयर करते हैं, लेकिन ये जो Screenshot है दोस्तों, ये Screenshot लेने का तरीका हर एक फ़ोन में अलग-अलग होते हैं। अब अलग-अलग फ़ोन में होते हैं, लेकिन दोस्तों आज के ज़माने में फ़ोन का इतना वेरिएंट आ चुके हैं कि एक ही सीरीज़ में आपका दोनों फ़ोन निकला हुआ है और दोनों फ़ोन में Screenshot लेने का ऑप्शन अलग-अलग है। जैसा कि Samsung Galaxy M series का बात करें तो M32 और M52 5G दोनों फ़ोन में ही आपका Screenshot लेने का तरीका अलग-अलग है। जहां पे M52 5G phone में Screenshot लेने के लिए डेडिकेटेड आपका वहां पे स्वाइप का ऑप्शन मिल रहा है, तो M32 में वो ऑप्शन नहीं है। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। कमेंट में जरूर बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आप मेरा चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ऑल नोटिफिकेशन के साथ, ताकि मेरा हर एक नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। दोस्तों, तो मेरे पास M52 5G phone है और ये M52 5G phone में हम दोनों ऑप्शन ही आपके लिए दिखाऊंगा। एक जो स्वाइप वाला, दूसरा अगर आपके पास M32 5G phone है तो आप कैसे Screenshot लेंगे।
तो दोस्तों ये आप देख पा रहे हैं मेरे पास जो फ़ोन है ये है Samsung M52 5G और ये M52 5G में आपको अगर Screenshot लेना होता है तो आप वो आराम से स्वाइप से ले सकते हैं। देखिए मैं ये ऑन कर दिया हूँ, इसे मैं करता हूँ बंद। अब देखिए ये जो मेरा होम स्क्रीन है, होम स्क्रीन को ही अगर आपको Screenshot लेना है तो ये देखिए मैं हाथ से स्वाइप करता हूँ, ये देखिए Screenshot हो गया। और नीचे देखिए Screenshot को एडिट करने के लिए बटन भी आ गया और शेयर का बटन भी आ गया, यानी मेरा Screenshot सेव हो गया। Screenshot लेने के बाद अगर आप नोटिफिकेशन बार को नीचे की तरफ खींचे तो यहाँ पे देखिए Screenshot सेव्ड बोल के आ गया मैसेज, यानी Screenshot आपका बन चुका है। ठीक है, ये Screenshot आपका बन चुका है। ये देखिए यही है Screenshot. ठीक है दोस्तों, यही है Screenshot. ठीक है, तो Screenshot मेरा हो चुका है। अब ये फीचर दोस्तों सिर्फ M52 5G phone में मिल रहा है, M32 5G phone में नहीं मिल रहा है। तो M32 5G phone में आपको Screenshot लेने के लिए क्या करना पड़ेगा, गौर से देखिए। ये साइड आप गौर से देखिए, जिस तरफ आपका ये जो बार होता है आपका वॉल्यूम रॉकर बार बोलते हैं हम लोग, जिसे अप और डाउन, वॉल्यूम अप डाउन करते हैं, और ये होता है आपका जो जिसे हम लोग पावर बटन कर कहते हैं, या अभी ये फिंगरप्रिंट सेंसर की तरह भी काम करता है। तो ये जो बटन है दोस्तों, ये दो बटन को आपको एक साथ दबाना होगा। क्या मैं बताया हूँ कि ये जो आपका जो पावर बटन है और ये जो वॉल्यूम रॉकर बटन का जो नीचे वाला है यानी डाउन बटन है, ये डाउन बटन को और इसे आपको दोनों एक साथ प्रेस करना होगा। एक बार जस्ट आप प्रेस करके दोनों को एक साथ छोड़ देंगे। देखिए कैसे, देखिए screenshot सेव हो गया। ठीक है, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि ये प्रॉपर हो रहा है कि नहीं, तो मैं कोई भी दूसरा यूट्यूब खोल लेता हूँ। चलिए, सबसे बढ़िया बात है, यूट्यूब खोल लेता हूँ। देखिए ये यूट्यूब है, ठीक है। अब हम यहाँ से इसे करते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको फिर से हम करते हैं। देखिए इसी तरह आप लोग M thirty two five G phone में screenshot ले सकते हैं, ठीक है। सिर्फ ये जो आपका पावर बटन है, पावर बटन के साथ आपका वॉल्यूम रॉकर का डाउन बटन दोनों एक साथ प्रेस करके तुरंत छोड़ देना पड़ेगा, तब जाके आपका screenshot हो जाएगा। आशा करते हैं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया। जिन लोगों ने M thirty two five G phone को यूज़ कर रहे हैं, screenshot नहीं ले पा रहा है, वो लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट था। सब लोग वीडियो को लाइक करके प्लीज़ सबके साथ शेयर कर देना, ताकि सबको पता चले कि सैमसंग का M thirty two five G phone अगर आपके पास है तो भी आप screenshot ले सकते हैं, उसमें कोई चिंता करने का बात नहीं है। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नया वीडियो में। अगर आप मेरा चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, ताकि मेरा हर एक नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।